नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में सेमी लॉकडाउन, स्कूल कॉलेज हुए बंद, रात आठ बजे तक ही खुलेंगे दुकानें। झारखंड में बढ़ते कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए हेमंत सरकार ने राज्य में सेमी लॉकडाउन करने का फैसला किया है। इसके तहत राज्य में स्कूल कॉलेज समेत अन्य शिक्षण संस्थान को बंद रखने का फैसला किया है। वहीं park, stadium, gym, swimming pool आदि को भी अगले आदेश तक बंद करने का फैसला लिया है। यह व्यवस्था आगामी 15 जनवरी 2022 तक या अगले आदेश तक लागू रहेगी। बता दें, इस दौरान आवश्यक सेवाओं को बंद से छूट दी गई है। सोमवार को आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में सीएम हेमंत सोरेन ने यह निर्णय लिया है। बता दें, सोमवार को हुई आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के उद्देश्य से हेमंत सरकार ने कई अहम फैसले लिए। जारी गाइडलाइन के तहत कई चीज़ों को बंद करने का निर्णय लिया गया। वहीं कई को पूर्व की भांति ही छूट बरकरार रखी गई। सेमी लॉकडाउन के दौरान आवश्यक वस्तुओं को बंद से छूट दिया गया है। ऐसे में झारखंड में सेमी लॉकडाउन लगाना चाहिए था या नहीं? क्या सेमी लॉकडाउन के निर्णय से राज्य में कोरोना का रोकथाम हो पाएगा? कमेंट बॉक्स में हमें आप अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ स्कूल कॉलेज के बंद करने का फैसला सही है या नहीं, अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। चार दिनों तक जारी रहेगा सर्दी का सितम, मौसम विभाग। कपकपाती ठंड का असर लगातार जारी है। तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। लोग अलाव और रूम हीटर की मदद से ठंड से बचाव का रास्ता ढूंढ रहे हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान की माने तो आने वाले चार दिनों तक तापमान की स्थिति यूं ही बनी रहेगी। इसके बाद दो से तीन डिग्री तक तापमान में वृद्धि के संकेत दिए हैं, जिसके बाद ठंड से राहत मिलने की संभावना है। वहीं राज्य के कुछ एक जगहों पर 48 घंटे के दरमियान कहीं-कहीं हल्के व मध्य दर्ज का कोहरा छाने की संभावना है। झारखंड में लगे प्रतिबंध इस प्रकार हैं। स्कूल कॉलेज समेत अन्य शिक्षण संस्थान अगले आदेश तक के लिए बंद रहेंगे, लेकिन संस्थानों में 50% क्षमता के साथ प्रशासनिक कार्य होंगे। Stadium, outdoor, indoor park, gym, zoo, swimming pool, पर्यटक स्थल बंद रहेंगे। मॉल, रेस्टोरेंट, बैंक्वेट हॉल और सिनेमा हॉल 50% क्षमता के साथ संचालित होंगे। दुकानें रात आठ बजे तक ही खुले रहेंगी। सिर्फ बार, रेस्टोरेंट और दवाई दुकान नॉर्मल टाइम तक खुले रहेंगे। सरकारी और निजी संस्थानों में 50% क्षमता पर काम होगा। बायोमेट्रिक सिस्टम बंद होगा। हॉट और बाजार सोशल डिस्टेंसिंग के साथ खुले रहेंगे। शादी और अंत्येष्टि में 100 लोगों को ही शामिल होने की अनुमति। आउटडोर आयोजन में अधिकतम 100 लोग ही शामिल हो सकेंगे। इंडोर आयोजन में कुल क्षमता का 50% या 100 दोनों में से जो कम हो क्षमता के साथ आयोजन हो सकेंगे।
झारखंड के सभी जिले अलर्ट मोड में रहे सीएम हेमंत। सीएम हेमंत सोरेन ने अधिकारियों को निर्देशित किया है कि राज्य में कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए सभी अनिवार्य स्वास्थ्य सेवाओं को प्राथमिकता के साथ दुरुस्त करें। उन्होंने कहा कि स्थिति को मद्देनजर रखते हुए राज्य के सभी जिलों को अलर्ट मोड में रखा जाए, साथ ही कोरोना जांच की संख्या में हर हाल में वृद्धि हो, अधिकारी यह सुनिश्चित करें। सीएम श्री सोरेन ने सभी कोविड केयर अस्पतालों में ऑक्सीजन युक्त bed, ICU bed, normal bed, अनिवार्य दवाएं आदि व्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त रखने का निर्देश दिया। साथ ही सभी भीड़ वाले क्षेत्रों में कोविड नाइन्टीन अनुकूल व्यवहारों का कड़ाई से पालन सुनिश्चित करवाने का निर्देश मुख्यमंत्री ने दिया। झारखंड में पहले दिन पैंतालीस हजार से अधिक किशोरों ने लिया टीका। सोमवार से 15 से 18 वर्ष के किशोरों को कोरोना से बचाव का टीका लगाए जाने के अभियान की शुरुआत हो गई है। बता दें, पहले दिन से ही किशोरों में टीका लगवाने को लेकर उत्साह देखने लगा। वैक्सीन लगवाने के बाद किशोर सेल्फी लेते भी नजर आए। टीका लेने वालों किशोरों को कहीं-कहीं गुलदस्ते व उपहार भी भेंट किए गए। बता दें, इस मौके पर किशोरों ने संकल्प लिया कि वह टीका लेने के लिए दूसरों को भी जागरूक करेंगे। पहले दिन पूरे झारखंड में पैंतालीस हजार छह सौ तिरपन किशोरों ने टीका लगवाया। बता दें, यह आंकड़ा गुमला में सबसे अधिक है। गुमला जिले में तिरसठ सौ नवासी लोगों को टीका लगा, जबकि रांची में इक्यावन सौ इकतीस, लातेहार में चौवालीस सौ, गढ़वा में इकतालीस सौ तीस और पूर्वी सिंहभूम में सैंतीस सौ अंठानवे किशोरों को टीका लगा। संक्रमण की बढ़ती रफ्तार पर राज्यपाल ने दिए निर्देश। राज्यपाल रमेश बैस ने राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण पर चिंता जताते हुए कहा है कि इस संक्रमण की रफ्तार पर नियंत्रण के लिए हर प्रयास होना चाहिए। राज्य सरकार कोरोना मरीजों के समय पर और उचित इलाज के लिए तमाम व्यवस्था सुनिश्चित करे। उन्होंने ये बातें राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव तथा पुलिस महानिदेशक नीरज सिन्हा से कही। दोनों अधिकारियों ने सोमवार को राजभवन में राज्यपाल से अलग अलग मुलाकात कर नव वर्ष की शुभकामनाएं दी तथा उनके उत्तम स्वास्थ्य की कामना की। बता दें, राज्यपाल ने इस मौके पर मुख्य सचिव से कोरोना महामारी पर नियंत्रण हेतु सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों की जानकारी ली। आदिवासी सरना धर्म कोड को लेकर 18 को सीएम हाउस का घेराव। आदिवासी सरना धर्म कोड को लेकर 18 जनवरी को मुख्यमंत्री आवास के समीप धरना सह घेराव कार्यक्रम होगा। यह जानकारी पूर्व विधायक देव कुमार धान ने दी। धरना के माध्यम से झारखंड विधानसभा द्वारा पारित आदिवासी सरना धर्म कोड को झारखंड के सभी शैक्षणिक और सरकारी नौकरी में भरे जाने वाले फॉर्म और झारखंड के सभी सरकारी फॉर्म और प्रमाण पत्रों में धर्म कोड संख्या सात आदिवासी सरना धर्म कॉलम को लागू करने की मांग की जाएगी।
कड़ाके की ठंड में पैराडाइज ने ग्रामीण इलाकों में किया गर्म कपड़ा का वितरण। स्वयंसेवी संस्था पैराडाइज सेवा परमो धर्म को अपना आदर्श मानती है। बता दें, इसी के तहत झारखंड के ग्रामीण इलाकों में अपने अंठानवे कार्यक्रम का आयोजन किया। कड़ाके की ठंड को देखते हुए संस्था की ओर से राज्य के विभिन्न जिलों के ग्रामीण इलाकों में ग्रामीणों के बीच गर्म कपड़ों का वितरण किया गया। संस्था की ओर से खूंटी, सरायकेला, बोकारो और रांची में शिविर लगाकर गर्म कपड़ा बांटे गए। बता दें, स्वयंसेवी संस्था पैराडाइज के सचिव के अनुसार सबसे सुखी वही है जो किसी और के काम आए। जयपाल सिंह मुंडा की जयंती पर अर्जुन मुंडा ने आदर्श गांव को लेकर कही बड़ी बात। केंद्रीय मंत्री सह खूंटी सांसद अर्जुन मुंडा ने सोमवार को मरंग गोम के जयपाल सिंह मुंडा की जयंती पर उनके पुश्तैनी गांव टकरा में आयोजित कार्यक्रम में कहा कि खूंटी की धरती मुंडाओं की धरती है। ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अपने सेनापति गया मुंडा के साथ मिलकर भगवान बिरसा मुंडा ने संघर्ष किया। झारखंड में रविवार को एक हजार संतावन नए केस मिले, जबकि 117 मरीज स्वस्थ भी हुए। झारखंड में रविवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या अड़तीस सौ पैंतालीस है। भारत में पैंतीस हजार दो सौ अट्ठाईस नए केस मिले हैं, जबकि दस हजार आठ सौ तेरह मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख सत्तर हजार दो सौ अठहत्तर है। झारखंड में सोमवार को 1330 मरीज मिले, जो इस प्रकार हैं। रांची 615, पूर्वी सिंहभूम 128, धनबाद 105, पश्चिमी सिंहभूम 100, देवघर पंचानवे, रामगढ़ बयासी, हजारीबाग छियासठ, कोडरमा छत्तीस, खूंटी इक्कीस, लातेहार बारह, दुमका पंद्रह, लोहरदगा नौ, सरायकेला खरसावां आठ, सिमडेगा सात, गोड्डा छः, गढ़वा पाँच, चतरा पाँच, पलामू पाँच, पाकुड़ दो, गिरिडीह पाँच, साहिबगंज से तीन मरीज मिले हैं। पाँच हजार लड़कियों को बेचने वाला मानव तस्कर पन्नालाल की तीन पॉइंट तीन छह करोड़ की संपत्ति जब्त। झारखंड में मानव तस्करी के किंग पिन करोड़पति पन्नालाल महतो के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में केस दर्ज कर अनुसंधान कर रहे प्रवर्तन निदेशालय ने सोमवार को बड़ी कार्रवाई की है। बता दें, ईडी ने मानव तस्कर पन्नालाल महतो की तीन करोड़ छत्तीस लाख पैंसठ हजार नौ सौ अड़सठ रुपये छियासी पैसे की अचल संपत्ति को जब्त किया। उक्त संपत्ति पन्ना व उसके रिश्तेदारों के नाम पर है। बता दें, पन्नालाल महतो खूंटी जिले के मोरहू थाना क्षेत्र के गनालोया गांव का निवासी है। उस पर 15 साल में झारखंड की 5000 लड़कियों का सौदा कर 80 करोड़ रुपए से अधिक की संपत्ति अर्जित करने का भी आरोप है। लालू यादव के मामले की सुनवाई करने वाले जज कोरोना संक्रमित, सुनवाई टली। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू यादव से जुड़े चारा घोटाले मामले की सुनवाई कर रहे सीबीआई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि कोरोना संक्रमित हो गए हैं, जिसकी वजह से राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद से जुड़े चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले की सुनवाई टल गई। बता दें, इस मामले में अब तीन दिनों बाद सुनवाई होगी। सोमवार तीन जनवरी को दस दिनों के अवकाश के बाद कोर्ट खुला। चारा घोटाले के मामले की सुनवाई भी तीन जनवरी निर्धारित थी।
29 जनवरी को चलेगी आस्था सर्किट स्पेशल पर्यटन train. Indian railway catering tourism corporation limited Bharat सरकार का उद्यम ने पर्यटकों की विशेष मांग पर कोडरमा होते हुए मल्लिकार्जुन और रामेश्वर ज्योतिर्लिंग दर्शन के साथ ही दक्षिणी भारत दर्शन के लिए आस्था सर्किट स्पेशल पर्यटक ट्रेन चलाने की योजना बनाई है। इसके तहत दक्षिण भारत के रामेश्वरम, मदुरई, कन्याकुमारी, त्रिवेंद्रम, मल्लिकार्जुन, जगन्नाथपुरी, सूर्य मंदिर, ज्योतिर्लिंग तीर्थ स्थलों का दर्शन कराया जाएगा। इस बात की जानकारी आईआरसीटीसी के क्षेत्रीय प्रबंधक प्रवीण शर्मा ने पत्रकारों को दी। सिमडेगा में मास्क नहीं पहनने वालों का कटा फाइन। सिमडेगा जिले में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए जिला प्रशासन सतर्क हो गया है। बता दें जिले में मास्क चेकिंग अभियान चलाई जा रही है। इस दौरान बिना मास्क पहनने लोगों से फाइन भी वसूला गया। उन्नीस लोगों से जुर्माना के तौर पर कुल पंचानवे सौ रुपये जुर्माना वसूला गया। वर्तमान में जिले में चौदह एक्टिव केस हैं। बता दें सोमवार को सिमडेगा जिले में सात नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इस तरह देखा जाए तो जिले में अब कुल बहत्तर सौ इक्कीस मामले आ चुके हैं। इसमें से इकहत्तर सौ पंद्रह व्यक्ति स्वस्थ हुए। गर्भवती महिला को नहीं मिला एम्बुलेंस, तीन किलोमीटर खाट पर ढोकर लाए ग्रामीण। हजारीबाग जिले के इचाक प्रखंड अंतर्गत पुरनपनिया गांव में एक गर्भवती महिला को ममता वाहन नसीब नहीं हुई। निराश ग्रामीणों ने गर्भवती महिला को खाट पर लिटाकर पहाड़ के रास्ते तीन किलोमीटर का सफर तय किया। इसके बाद अस्पताल ले जाने के दौरान प्राइवेट वाहन में ही महिला ने बच्चे को जन्म दिया। बता दें हजारीबाग जिला अंतर्गत डांडी घाघर पंचायत स्थित पुरनपनिया गांव के उमेश हांसदा की गर्भवती पत्नी गुड़िया देवी को प्रसव दर्द हुआ। गुमला में नहीं हो रहा कोविड गाइडलाइन का पालन, अस्सी प्रतिशत लोग मास्क पहनना भूले। गुमला जिले में कोरोना बढ़ रहा है, पॉजिटिव मरीजों की संख्या सत्ताईस हो गई है। इसके बावजूद गुमला जिला के अस्सी प्रतिशत लोग मास्क पहनना भूल गए हैं। बता दें गुमला की जो स्थिति है, अगर लोग जागरूक नहीं हुए और मास्क पहनना शुरू नहीं किए तो कोरोना और बढ़ेगा। गुमला शहर और बस पड़ाव की ग्राउंड रिपोर्टिंग की गई। बस पड़ाव में गिने चुने लोग ही मास्क पहने नजर आए। यहाँ जगह जगह झुंड के झुंड लोग बैठकर चर्चा करते नजर आए, लेकिन किसी ने मास्क नहीं पहन रखा था। रांची में टीबी जागरूकता तीन से नौ जनवरी तक चलेगा अभियान। रांची में टीबी जागरूकता को लेकर तीन से नौ जनवरी तक कार्यक्रम चलाया जाएगा। इसको लेकर रांची सिविल सर्जन ने प्रेस वार्ता कर जानकारी दी और बताया कि जनप्रतिनिधि, विभिन्न धर्म गुरुओं और क्षेत्र के लोगों के सहयोग से लोगों को जागरूक किया जाएगा। लोगों को नुक्कड़ नाटक, मीडिया वर्कशॉप, हेल्थ कैंप लगाकर लोगों को टीबी की जानकारी दी जाएगी। साथ ही सहाय्य और स्वास्थ्य कर्मियों के सहयोग से स्कूलों में जाकर भी टीबी संबंधित परेशानी के बारे में जागरूक किया जाएगा। इसके अलावा मरीजों को ट्रेस भी किया जाएगा। मरीजों को ट्रेस करने के काम में रांची जिला के दो सौ छब्बीस कर्मियों को लगाया गया है। बता दें रांची जिला में टीबी के छह हज़ार तीन मरीज हैं, जिनमें से तिरसठ मरीज एमडीआर टीबी से संक्रमित हैं।
लोहरदगा में एसडीएम, डीटीओ और सीओ ने हाथ में लिया डंडा। झारखंड समेत देश भर के अलग अलग जिलों में कोरोना मरीजों की संख्या में फिर से इजाफा होने की खबर आ रही है। ऐसे में झारखंड के लोहरदगा जिले का है, जहां कोरोना मरीजों की बढ़ती संख्या की वजह से जिले के तमाम अधिकारी सड़कों पर डंडा लेकर उतर गए। दरअसल सोमवार को लोहरदगा के SDM Arvind Kumar Lal, DTO Amit Besra, CO Arun Tirkey और नगर परिषद के कार्यपालक अभियंता देवेंद्र कुमार हाथ में डंडा लेकर शहर क्षेत्र के पावरगंज चौक में मास्क जांच के लिए सड़क पर उतर गए। इस दौरान वहां मौजूद लोग हैरान थे। लोगों को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि सभी अधिकारी डंडा लेकर सड़क पर क्यों निकल पड़े। बताया जाता है कि मास्क जांच अभियान के तहत अधिकारी हाथों में डंडा लिए सड़क पर निकले थे और सड़क पर लोगों से मास्क लगाने की अपील कर रहे थे। दुमका में सरकारी धन की बर्बादी, गोदाम में सड़ रहा नमक। झारखंड के दुमका जिले में किस तरह सरकारी धन की बर्बादी की गई है उसकी तस्वीर देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। बता दें, बीपीएल कार्डधारियों को एक रुपये प्रति किलोग्राम की दर से दिए जाने वाले नमक जिला प्रशासन की लापरवाही और अनदेखी की वजह से खराब हो गया। बताया जाता है कि खुले आपूर्ति गोदाम में कई वर्षों से रखे लाखों रुपए की नमक की हालत ऐसी हो गई है कि उसे अब जानवरों तक को नहीं खिलाया जा सकता। मिली जानकारी के अनुसार दुमका जिले में इन दिनों रामगढ़ प्रखंड मुख्यालय परिसर के आपूर्ति गोदाम में कई वर्षों से लाखों रुपए का सरकारी नमक सड़ रहा है, जिसे देखने वाला कोई नहीं है। जमशेदपुर में आठवीं तक की कक्षाएं स्थगित। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले में सरकारी और निजी स्कूलों में आठवीं तक की कक्षाएं स्थगित कर दी गई है। बता दें, जिला प्रशासन के आदेश पर जिला शिक्षा अधीक्षक कार्यालय की ओर से इस संबंध में आदेश जारी किया गया। इसमें कहा गया है कि जिले के सभी निजी और सरकारी स्कूलों में छठी से लेकर आठवीं तक की कक्षाएं अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी गई है। सभी स्कूल को सोमवार से ही अनिवार्य रूप से इस आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने को कहा गया है। हजारीबाग में आउटसोर्सिंग त्रिवेणी सैनिक के चालक की मौत, मुआवजा और नौकरी की मांग। हजारीबाग जिला अंतर्गत बड़का गांव स्थित एनटीपीसी पकरी परवाडीह कोल माइंस के आउटसोर्सिंग एजेंसी त्रिवेणी सैनिक के वोल्वो चालक लियाकत हुसैन की मौत तीन जनवरी की सुबह ड्यूटी से घर जाने के क्रम में ठंड लगने से हो गई। इसके बाद 20 लाख रुपए मुआवजा और परिजनों को नौकरी देने की मांग पर सोमवार की दोपहर से वर्कर्स और परिजनों ने माइंस का कामकाज पूरी तरह से ठप कर दिया। बता दें, मृतक के पिता सिराज हुसैन ने बताया कि मृतक लियाकत हुसैन चार बच्चों का पिता था।
टाटा स्टील का फैसला, व्यक्तिगत और व्यावसायिक यात्रा पर रोक। टाटा स्टील कंपनी ने कर्मचारी और अधिकारियों की यात्रा पर रोक लगा दी है। इसको लेकर कंपनी की ओर से एक सर्कुलर जारी हुआ है। यह आदेश कर्मचारी और अधिकारियों के पारिवारिक सदस्यों पर भी लागू होगा। बता दें, अति आवश्यक होने पर यात्रा करने पर उन्हें कोरोना गाइडलाइन और प्रोटोकॉल के तहत आगे की कार्रवाई को पूरी करना भी अनिवार्य होगा। राज्य या अंतर्राज्यीय यात्रा के बाद यात्रा घोषणा पत्र में कोविड जांच का जिक्र करना अनिवार्य होगा। इसके तहत टाटा स्टील कंपनी में किसी तरह के फिजिकल मीटिंग, सेमिनार, वर्कशॉप पर भी रोक रहेगी। ऐसे सारे कार्यक्रम वर्चुअल प्लेटफॉर्म पर आयोजित होंगे। आप भी हो सकते हैं ओमिक्रॉन से संक्रमित, ये है लक्षण। ओमिक्रॉन के बढ़ते मामलों को लेकर दुनिया के तमाम देश चिंतित है। इसे लेकर वैज्ञानिक भी शोध में जुटे हुए हैं। वहीं दूसरी ओर WHO ने भी चेतावनी जारी कर दिया है कि ओमिक्रॉन किसी भी दूसरे वेरिएंट से ज़्यादा खतरनाक है और तेजी से फैलता है। बता दें, कोरोना में सबसे आम लक्षण की अगर बात करें तो इसमें स्वाद नहीं आना और सुगंध का चले जाना है, बुखार, गले में खराश और शरीर में दर्द होना है। हालांकि ओमिक्रॉन के मरीज में ये लक्षण हो या नहीं ये जरूरी नहीं, क्योंकि कोरोना का कोई भी वेरिएंट हो ये हर बार अपना रूप बदल रहा है। एक रिपोर्ट के अनुसार डॉक्टर ने कहा है कि कोरोना में सिर्फ पचास फीसदी लोगों को बुखार, कफ, स्वाद और सुगंध की कमी देखी गई। झारखंड के प्राइमरी स्कूलों के शिक्षकों को जल्द मिल सकता है प्रमोशन, पाँच जनवरी को बैठक। झारखंड के प्रारंभिक स्कूलों के शिक्षकों को प्रमोशन मिल सकता है। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी डीएससी को पाँच जनवरी को प्रस्तावित बैठक में रिपोर्ट लेकर आने का निर्देश दिया है। बता दें, बैठक में प्रोन्नति नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे के आलोक में विभिन्न ग्रेड में प्रोन्नति संबंधित की गई कार्रवाई की रिपोर्ट देने को है। साथ ही राज्य में नए शैक्षणिक सत्र से शुरू होने वाले उत्कृष्ट विद्यालयों में शिक्षकों के प्रतिनियोजन का रिपोर्ट भी लाने को कहा गया है। धन्यवाद। ऐसे में हमें आप कमेंट बॉक्स में बताएं कि क्या झारखंड में सेमी लॉकडाउन लगाना चाहिए था या संपूर्ण लॉकडाउन लगना चाहिए था। क्या सेमी लॉकडाउन के निर्णय से राज्य में कोरोना का रोकथाम हो पाएगा? साथ ही साथ हमें आप बताएं कि स्कूल कॉलेज बंद करने का फैसला कितना सही है। हमें आप अपना सुझाव अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.